हेलो गाइस, आप देख रहे हैं Noor Institute. तो देखिए गाइस, आज मैं आपको एक न्यू वैकेंसी के बारे में बताने वाली हूँ, उसकी सारी जानकारी देने वाली हूँ। तो देखिए, आपको मेनली पहले सरकारी रिजल्ट की वेबसाइट पे आ जाना है एंड यहाँ पे आके आपको थोड़ा वेट कर लेना है इसको लॉगिन होने का। जैसे ही ओपन होता है, आप देखेंगे यहाँ पे सेकंड नंबर पे Delhi home guard online form 2024। तो अब मेन एक सेकेंड, मेनली आपको यहाँ यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद चलिए मैं आपको इसकी important dates और eligibility और कैसे selection process है सब डिटेल में समझाती हूँ। तो देखिए गाइस, अब आपको यहाँ पे Delhi home guard के बारे में तो पता ही होगा, जो decorated decorated general of home guards होते हैं, Delhi home guards उन्हें ही बोला जाता है। तो Delhi home guard के बारे में सभी बच्चों को मोस्टली पता ही होगा, जो मतलब एक तरह के पुलिस वाले ही होते हैं ये Home guard जो होते हैं। तो चलिए इसकी important dates देख लेते हैं। पहले जो इसकी एप्लीकेशन स्टार्ट होगी वो होगी चौबीस तारीख को, और लास्ट डेट जो है इसके अप्लाई करने की वो है तेरह फरवरी, और एग्ज़ाम की जो लास्ट डेट है fees पे करने की वो भी तेरह फरवरी ही है। एग्ज़ाम डेट अभी नहीं आई है, एक्सपर्ट शेड्यूल आएगी, जब भी आएगी हम आपको ज़रूर इन्फॉर्मेशन देंगे। एडमिट कार्ड जो होगा वो एग्ज़ाम से तीन से चार दिन पहले आ आ जाता है, मोस्टली तीन दिन पहले तो आ ही जाता है। अब बात कर लें fees की, तो जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की fees है वो हंड्रेड रुपीज़ और एससी एसटी की भी हंड्रेड है। तो fees में कोई भी रिलैक्सेशन नहीं मिला है किसी भी कैटेगरी को, तो सबकी हंड्रेड रुपीज़ fees रखी गई है इस फॉर्म को फिलअप करने की। ना ही फीमेल कैटेगरी के लिए कोई भी रिलैक्सेशन दिया गया है। अब बात कर लेते हैं एज की। तो गाइस देखिए, जो इसकी एज रखी गई है वो रखी गई है मिनिमम जो है वो ट्वेंटी और maximum twenty forty five forty five रखी गई है मैक्सिमम। तो अब बात कर लेते हैं पोस्ट की और eligibility की। तो देखिए, Home guards की पोस्ट पोस्ट है ये, और टोटल पोस्ट कितनी है दस हज़ार दो सौ पिचासी। तो दस हज़ार दो सौ पिचासी पोस्ट है, दिल्ली की है गाइस ये, और किसी सिटी की नहीं है, दिल्ली की ही है। लेकिन कोई और सिटी का भी स्टूडेंट्स फिलअप कर सकता है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। Eligibility की बात करते हैं तो देखिए, domicile in N city of Delhi, N city of Delhi का होना चाहिए। Ten plus twelve class twelfth exam pass in any recognise board in India, India से पास ऑफ पास आउट होना चाहिए। हाइट मैक्सिमम जो मेल की है वो वन सिक्सटी फाइव सेंटीमीटर होनी चाहिए और फीमेल की होनी चाहिए वन फिफ्टी टू।
अब बात कर लेते हैं रनिंग की। तो रनिंग की मेल 1600 मीटर होनी चाहिए छः मिनट के अंदर, up to thirty years, thirty years यानी कि थर्टी ईयर्स के मेल की बताई गई है इसमें। थर्टी टू फोर्टी की सात मिनट होनी चाहिए और फोर्टी टू फोर्टी फाइव की आठ मिनट होनी चाहिए। रनिंग फॉर फीमेल्स की देख लेते हैं। फीमेल्स की 1600 मीटर है, वही सेम मीटर रखा गया है और आठ आठ मिनट रखा गया है इसमें थर्टी से ऊपर, ठीक है। जैसे थर्टी से ऊपर मान लीजिए जैसे कि इसमें ट्वेंटी से एज दे रखी है तो twenty one, twenty two, twenty three, twenty four, ऐसे थर्टी तक जो लेके स्टूडेंट्स हैं उनकी सबकी जो भागने की स्पीड होनी चाहिए यानी कि रनिंग की स्पीड होनी चाहिए वो आठ मिनट होनी चाहिए सोलह सौ मीटर की। तीस से चालीस की नौ मिनट रखी गई है, चालीस से पैंतालीस की दस मिनट रखी गई है। तो गाइस देखिए, जो भी स्टूडेंट्स ये अप्लाई करना चाहते हैं वो यहाँ पे लिंक अवेलेबल दे रखा है, यहाँ पे जाके अप्लाई कर सकते हैं। एंड और इसकी जानकारी के लिए डाउनलोड ऑफ नोटिफिकेशन का भी ऑप्शन दे रखा है, यहाँ पे जाके नोटिफिकेशन डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। तो thank you so much guys, आज की वीडियो में इतना ही। Thank you, I hope कि आपको समझ आया हो कि मैं आपको क्या बताने वाली थी। Thank you. ऐसे ही और जानकारी के लिए और न्यू न्यू वैकेंसी के लिए दिल्ली की हो या फिर पूरी इंडिया की किसी भी सिटी की हो, और जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करें। Thank you, bye bye, thank you so much.